शेहनास को और गिल को घर के अंदर सबसे प्यार मिल रहा है सर्फ घर के अंदर ही नहीं बलकि घर के बाहर भी शेहनास को फैन्स बहुत प्यार दे रहे हैं लेकिन शेहनास को फ्लिपर भी कहा जाता है क्योंकि शेहनास पहले पारस के साथ थी उसके बाद सिधार्थ के पास चली गई थी फिर पारस के पास आई थी और अब सिधार्थ के पास ही हैं लेकिन ये बाद भी आप सब को पता होगी कि शहनास को पारस से प्यार हो गया था लेकिन जब शहनास को पता चला कि पारस की गल्फरेंड है अगांचा पुरी तो शहनास ने पारस से अपने आपको दूर कर लिया लेकिन अब कई reports ऐसी आ रही है जिसमें ये कहा जा रखा है कि पारस के उपर शेहनास को पहले से ही करश था लेकिन हम आपको बताते हैं सच क्या है दरसल ये तो हमने आपको बताया ही था कि शेहनास ने रोडीज में audition दी थी जिसमें शहनास फेलो गई थी और शहनास गर के अंदर आने से पहले ही रोडीज और स्पिट्स विला को बड़े ध्यान से देखती थी जिस वज़े से शेहनास पारस को स्पिट्स विला से जानती थी और जब शेहनास गर के अंदर आई तब शेहनास ने पारस को देखा तो शेहनास को थोड़ा अपना पंसा लगा जिस वज़े से शहनास पारस के साथ रहने लगी और शहनास को पारस से attention हो गई लेकिन जब पारस की girlfriend अकांचा पुडी की बारे में पता चला शहनास गिल को तो उन्होंने अपने आपको पीछे कर लिया तो ऐसा कुछ नहीं है कि शेहनास को पहले सही पारस के उपर क्रश था वो बस शेहनास पहले सही स्पिट्स विला में पारस को देखती आई थी इसलिए पारस को देख कर शेहनास को कुछ अपना पंसा लगा था इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इसे तरह की बिग बॉस जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चानल अरपन न्यूस को करें सबस्क्राइब और येस डॉंट फोर्गेट टो प्रेस बलाइकन ताकी हमारे चानल पर आई कोई भी इंफोर्मेशन आप बिलकुल भी मिसना गरपाएं